नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहित उम्मीदें तो SRH की पहले ही खत्म हो चुकी हैं लेकिन वो जाते जाते थोड़ी बहुत जीत दर्ज करके अपने आपको पॉइंच टेपल में एक अच्छी इस्तिती में दिखाना चाहते हैं और इसी वज़ा से आज उन्होंने एक शांदार जीत RCB के खिलाब दर्ज कर ली है ऐसे में जीत के कारण क्या रहें वो हम आपको बताने जा रहे हैं पहले कारण में अगर आप नाम रखेंगे तो वो निष्चेत तोर पर बिना किसी संदेह के भूवनेशवर कुमार का होगा बुवनेश्वर कुमार ने चार उबर में बेहतरीन गेंदबाजी की इसके अलावा आखरी उबर में जब उन्होंने गेंदबाजी की तो वो काबले तारीफ रहे सामने दुनिया का सबसे बिसफोटक बलेबाज ए भी डिविलियर्स था लेकिन भवनेश्वर ने उसके सामने भी शांदार तरीके से गेंदबाजी की और अपनी टीम को जीत दिला दिन इसलिए जीत के वाज़ हीरो रहे और पहले कारण में हमने उनको शामिल कर रखा है दूसरे कारण पर बात करेंगे तो यहां पर नाम आएगा जेसन रॉयक का जेसन रॉयक और देविड बार्नर की जगाए सारज ने टीम में शामिल किया है पहले मैच में उन्होंने शांदार प्रदर्शन किया था लेकिन दो आखरी पारियां जो थी वो कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाये थे केन विलियमसन आये हालांकि केन विलियमसन ने धीमी पारी खेली लेकिन ऐसे वक्त में खेली जब टीम के विकट लगातार गिर रहे थे उन्होंने उन्तीस रण बनाये और टीम को मजबूती प्रदान की जिसके बाद उनकी टीम 141 रण के स्कोर तक पहुच सकी और जब बॉलिंग करने आये तो शांदार तरीके से गेन वाजी भी सी वज़ा से हुई इसलिए केन विलियमसन की उस धीमी लेकिन शांदार पारी को हमने चीत की कारण में रखा है और तीसरा कारण SRH की जीत में बनाया तो केन विलियमसन की 29 रण की पारी जीत का एक अहम कारण रही है चौथे कारण पर बात करेंगे तो यहाँ पर जिवा तेज गेन बाज जो की खाड़ी राज जमू काश्मीर से आते हैं उम्रान मलिक है उम्रान मलिक ने 4 ओवर गेन बाजी की 20 रण दि एक ही बिकेट लिया अंतरराश्री क्रिकेट में उन्होंने पहला बिकेट लिया लेकिन उन्होंने जिस तरीके से पहले मैच में जो पिछला उन्होंने खेला तफ्रभावित किया था उसी कुणोंने आज आगे बढ़ाया आज भी बेहतर तरीके से गेन बाजी की 150 के आसपास 151-152 तक वो गेन बाजी करते हुए नजर आए और उन्होंने बेहद ही कम रन दिये और जब आपकी टीम 141 रन बनाकर डिफेंड कर रही हो और ऐसी गेन बाजी आपकी गेन बाज कर रहे हो तो निश्य तोर पर आप उन की बॉलिंग भी याद होगी है जिसमें उन्होंने शांदार प्रदर्शन जिया था उस प्रदर्शन को वो लगातार दोहरा रहे हैं आज भी उन्होंने पहले तो बल्ले बाजी में आकर एक रन बनाये काफी अच्छे खासे ताकि उनके टीम 142 तक जिसके वज़ासे पहु गलिसमें तो यज़र्शन झातार निए मैं ढूतार कर रँड़ कर दो क्पै दो है झाल झाल